बारामती में CAC लड़ाई अभी शुरू हो चुके हैं एक तरफ पूरा भारत वर्ष हम देखे तो पहली फेस के लिए चुनाव के लिए वोट करेगा लेकिन दूसरे तरफ बारामती की लड़ाई इतनी खासा स्पेशल क्यू हो चुकी है क्योंकि शरतपवार के फैमिली से ही वहाँ कैंडियेट रहेगा खुद सुप्रिया सुले हमारे साथ है थोड़ी देर पहले अपने अपना नॉमिनेशन फॉर्म दिया है अभी अब सभा के लिए जाएंगी पहली प्रतिक्रिया क्या है आपकी क्योंकि आज से एक्चुल ऑन पेपर अगर देखे तो सब कि मैं तहे दिल से आभारी हो और इस बार मेरा मेरिट देखे मेरा काम देखे पारलमेंट के भी और मेरे निर्वाचन शेत्र में सब की मदद से हुआ जो विकास हम सब ने मिलके एक टीम की तरह किया वो सब देखे मेरा मेरिट देखे मुझे फिर एक बार उनके पवित्र र लड़ाई है वो पवार बनाम पवार है सुले बनाम पवार है या फिर वो गांधी बनाम नरेंद्र मोदी है मेरे लिए वो एक वैचारिक लड़ाई है नाम सिर्फ भारत का है और सिर्फ अजेंडा भारत की सेवा है बात यह है कि इससे पहले तो आप जहां मतलब बीजेपी के उमेदवार हो या फिर कोई और प्रतैशियों उनके खिलाफ लड़ते थे इस बार लड़ाई फैमिली स्प्लिट जिससे कहां जाए वो दिखाई दे रहा है तो इसको आप किस देखते हैं क्योंकि एक बात clear है कि वहां से भी आपके उपर allegations continuously चालू है अजित पौर खुद कह रहे है कि इतने साल में हुआ क्या यहां पर मैं तो खुद अभी पैसे मतलब यहां से fund देने के लिए तयार हूँ यह एक तो हम सब ने 18 साल जब से मैं चुनके आई हम लोग एक साथ काम किये और अजित ददा तीस या 35 यह से यहां से चुनके जा रहे हैं तो हम पहले से ही साथ में काम करते आ रहे हैं 18 साल जब मैं यहां सांसती वो यहां के MLA रहे हैं और काफी बारमती लोग सुबा में काफी ऐसे MLA है जो हमारे विचार के अब तक रहे हैं तो हर ये सब हम टीम करके हम लोग काम करते थे और मेरे ख्याल से अभी आप देख रहे हैं कि मेरी लड़ाई किसी व्यक्ति से नहीं है वो वैचारिक है और एक शड़य अंत्र है जो आदर्णिया पवार साब के खिलाफ ये कर रहे है क्योंकि बीजेपी के नेता नहीं कहा है क कि हम पवार साब को खतम करना चाते ये मेरे शब नहीं है ये भारतिय जन्ता पार्टी के जो नेता है चंद्रकान पार्टिल उन्हों ने कहा कि हम शरत पवार को खतम करना चाते तो ये विकास जिसके लिए हम लड़ रहे है किसानों के लिए लड़ रहे हम कामगार के लिए लड़ रहे हैं, जो शोशित है, वंचित है, पीड़ित है, उसके लिए हम पूरी ताकत से लड़ रहे हैं, लेकिन वो वहां से सिर्फ पवार साब को खतम करने की बात कर रहे हैं। और इस तरह से अजित पौर का ये सब कुछ बयान हैं। वहां के पुरंदर हो, या फिर इंदापु जैसे तैसील हो, वहां पे भी सूखा दिख रहा हैं। तो डेवलप्मेंट मॉडल के उपर सवाल उठा रहे जाने ये काफी लाजमी है। ने बिलकुल, मैं तो डिसेंबर से सूखे के बारे में कह रही थी। आप मेरी मीटिंग्स देखे, मेरे खत देखे, आप मेरे ट्वीट्स देखे, मैं डिसेंबर से लगातार कहती आ रही हूं कि इस साल बारिश कम हुई है, सूखा है, पानी की कमतरता शेहर में भी है और गाउ में भी है। मैं डिसेंबर से लगातार कहती आ रही हूं कि पानी के मामले में सरकार ने राजनीती से हट के कुछ करना चाहिए, लेकिन आप देख रहे हैं, सरकार को सिर्फ पाटिया तोड़े, घर तोड़े, इतने व्यस्त है वो, उनके काम करने के लिए टाइम नहीं है और सूखे के आज मिस मैनेजमेंट जो हो आए, उसके लिए यह सरकार की यह गलती और जिम्यदारी है। देश आता है, उसके बाद राज्य, उसके बाद पार्टी, उसके बाद फैमिली आती है। तो मैं देश की सेवा के लिए राजनीती मैं आई हूँ और मेरी हमेशा कोशिश रही है कि देश के लिए और क्या मैं कर सकती हूँ, राज्य के लिए मैं क्या कर सकती हूँ, करता के तौर पे क्या कर सकती हूँ